दोस्तों अगर आप अपने फ्री फायर या फिर free fire max में कोई भी मैच मेकिंग करने जा रहे हैं, जैसे कि अभी मैं स्टार्ट किया, ठीक है, ये लगभग लगभग 1 मिनट 2 मिनट तक आप वेट कर लिए, उसके बाद भी आपका मैच स्टार्ट नहीं हो रहा है, ये होता है matchmakingproblem. तो ऐसा अगर प्रॉब्लम आ रहा होगा दोस्तों, ये video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। मुझे पता है ये किस कारण से ऐसा प्रॉब्लम आता है। आपका problem 100 में 100% सॉल्व हो जाएगा, बस आपको video को लास्ट तक देख लेना है। और अगर ये video आपको अच्छा लगेगा दोस्तों, video को लाइक जरूर से कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इस प्रॉब्लम के बारे में आपको थोड़ा सा बताता हूँ। जैसे अभी मैं बैटल रॉयल क्लासिक लगाया हुआ हूँ, अभी स्टार्ट करने जा रहा हूँ ना, तो यहाँ पर 10 सेकंड एस्टिमेटेड टाइम दिखा रहा है, लेकिन हम लोग 2 मिनट भी वेट कर लेंगे, उसके बाद भी हमारा मैच मेकिंग जब स्टार्ट नहीं होगा, मतलब कोई भी मैच में कनेक्ट नहीं होगा। तो ये होता है matchmakingproblem. बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आ रहा है अभी के टाइम पे। जब भी हम लोग कोई ऐसा मैप सेलेक्ट करते हैं जिसको कम लोग डाउनलोड किए रहते हैं, अभी के टाइम पे free fire max में ज़्यादातर मैप को रेंडमली हम लोग को डाउनलोड करना पड़ता है। मतलब जब हम लोग free fire max को प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो ज़्यादातर मैप इसमें नहीं रहता है, हम लोग को डाउनलोड करना पड़ता है एक्सपेंशन पैक में से। मतलब जिस मैप को ज़्यादा लोग डाउनलोड ही नहीं किए रहते और उसको हम लोग डाउनलोड करके मैच मेकिंग लगाने जाएंगे तो उसमें प्लेयर्स ढूंढने में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो matchmakingproblem आता है। लेकिन ये प्रॉब्लम नहीं रहता है, इसमें भी अगर हम लोग 1 मिनट तक वेट करें तो हमारा मैच मेकिंग लग ही जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है, हम लोग कोई भी मैच लगाएं, चाहे वो क्लासिक हो या फिर आपका रैंक कोई भी हो, जो मैप सभी खेलते हैं उसमें भी हमारा मैच मेकिंग नहीं लगता। ये होता है एक प्रॉब्लम, ठीक है। तो अगर आपके में ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा होगा ना, तो आपको सबसे पहले अपने फ्री फायर की सेटिंग पे जाना है। वैसे ये उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, लेकिन फिर भी आपको कर लेना है, फ्री फायर ओपन है तो। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर बेसिक के सेक्शन में ही रहना है और उसके बाद यहाँ पर ब्राउजर का क्लियर केस कर लेना है यहाँ पर से, और उसके बाद रिपोर्ट नेटवर्क इशू है ना, इसको भी आपको एक बार सेंड कर देना है। इससे क्या होगा, अगर आपके मोबाइल में या फिर आपके फ्री फायर में कोई भी नेटवर्क का इशू होगा या फिर आपके सर्वर में नेटवर्क का इशू होगा तो उसको फ्री फायर वाले सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसको करने के बाद आपको कुछ समय वेट करना पड़ेगा, मतलब 5-6 घंटे के बाद ही ये सॉल्व होता है, तुरंत के तुरंत नहीं होता, लेकिन आपको एक बार करके इसको भी देख लेना है। अब free fire max के अंदर बस इतना ही सेटिंग है, इसके अलावा हम लोग और कुछ भी नहीं कर सकते। तो अभी इसको हम लोग को पूरा पूरा क्लोज कर लेना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों आपको free fire max को यहाँ पर से पूरा पूरा रिमूव करना पड़ेगा। अब उसके बाद आपको मैं कुछ कुछ बातें बताता हूँ। अगर आपके मैच मेकिंग का प्रॉब्लम आ रहा है ना, तो सर्वर का ही प्रॉब्लम रहता है। हम लोग के अभी फ्री फायर में बहुत सारा सर्वर का प्रॉब्लम चल रहा है। जैसे कि अगर आप जियो के सिम से गेम खेल रहे हो तो हो सकता है इसी वजह से आपकी मैच मेकिंग नहीं लग रहा होगा। तो अगर आपके पास दूसरा सिम अवेलेबल होगा, जैसे मेरे में एयरटेल भी लगा हुआ है, तो इसमें मुझे स्विच कर लेना है और उसके बाद गेम खेल करके देखना है। तो ऐसे में मैच मेकिंग का प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो सकता है। और अगर इतना करने के बाद भी नहीं होता या फिर आपके पास दूसरा सिम अवेलेबल ही नहीं है, तो उस कंडीशन में आपको अपना मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना है और ऑन करने के बाद कुछ समय वेट करना है। इंटरनेट ऑन करने के बाद उसके बाद आप free fire max को ओपन कीजिए और उसके बाद मैच मेकिंग करने का कोशिश कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका रहेगा। और अगर इतना करने के बाद भी आपके में प्रॉब्लम आ ही रहा है दोस्तों, तो अगर आपके में एक सेटिंग होगा ना, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगा। आपको सबसे पहले अपना सेटिंग ओपन करना है सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर DNS लिख करके सर्च कर लेना है। अब DNS लिख करके सर्च करोगे तो प्राइवेट DNS का ऑप्शन आपके मोबाइल में अगर मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर DNS करके कुछ भी लिखा रहेगा उसमें हम लोग को जाना है। इसके अंदर ऑटो के एक ऑप्शन रहता है, उसको सेलेक्ट करके इसको सेव कर लेना है। तो ऑटो पर ही इसको रहने देना है, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है। उसके बाद आप अपना free fire max को ओपन करके मैच मेकिंग लगा करके देख लीजिए, हो सकता है अब आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका रहेगा। और मान लेते हैं अभी भी आपके में प्रॉब्लम आ ही रहा है तो तीसरा सोल्यूशन आप ये अप्लाई करके देख सकते हो। Free fire max को लॉन्ग टैप करना है, ऐप इन्फो में जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर से क्लियर केस कर लेना है। क्लियर केस करेंगे तो आपके फ्री फायर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, इसीलिए बोल रहा हूँ क्लियर केस कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। और अगर आपका क्लियर केस करने के बाद भी आपके में मैच मेकिंग का प्रॉब्लम आ रहा होगा तो लास्ट ऑप्शन आपके पास यही है, आपको क्लियर ऑल डाटा करना पड़ेगा। आपके free fire max में कोई ना कोई फाइल ऐसा डाउनलोड हो गया है जिसके वजह से उसमें मैच मेकिंग नहीं लग पा रहा है या फिर कुछ ना कुछ ग्लिच आ चुका है, ठीक है। तो ऐसा समझ लीजिए आपको क्लियर ऑल डाटा करेंगे ना तो free fire max जैसे आप प्ले स्टोर से नया डाउनलोड करते हैं, जितना एक्सपेंशन पैक रहेगा, जितना सेटिंग रहेगा, सब के सब चला जाता है। तो उन सबको आपको पहले अपलोड करके रखना है सेटिंग को। उसके बाद आपको क्लियर ऑल डाटा यहाँ पर से कर लेना है। क्लियर ऑल डाटा करेंगे जितना भी ग्लिच वगैरह आ चुका है जिसकी वजह से आपका मैच मेकिंग नहीं लग रहा है वो सब ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाता है। और सर्वर का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है वो तो मैं पहले ही बताया हूँ, लेकिन अगर फाइल में कुछ ग्लिच होगा तो ये सिर्फ क्लियर ऑल डाटा करने से ही सॉल्व हो सकता है। इसीलिए बोल रहा हूँ लास्ट में इसी ऑप्शन को आपको अप्लाई करके देखना है। और हाँ यार, आप क्लियर ऑल डाटा करने से पहले एक सेटिंग और अप्लाई करके देख सकते हैं। Free fire max को ओपन करना है, अपने अकाउंट को एक बार लॉग आउट कर लीजिएगा और लॉग आउट करने के बाद फिर से आपको लॉगिन करना है। तो ऐसे में भी आपका कुछ ग्लिच होगा ना अकाउंट लॉगिन से रिलेटेड, जब लॉगिन अच्छे से नहीं हुआ रहता है, ऐसा बहुत सारा ग्लिच आता है सॉफ्टवेयर में। तो आपको किसी भी चीज़ को इग्नोर नहीं करना है, आपको ये हर एक चीज़ अप्लाई करके देखना है। तो एक बार लॉग आउट करके लॉगिन करके देख लीजिएगा तो उससे भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। और नहीं होता तो लास्ट ऑप्शन वही है, क्लियर ऑल डाटा आपको करना पड़ेगा, फिर आपका प्रॉब्लम 100 में 100% सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। और अगर फिर भी आपके में कोई प्रॉब्लम आ ही रहा है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मेरे पास एक दो सोल्यूशन और है जिससे मैं आपको चेक करा के बता सकता हूं कि आपके में रियल में प्रॉब्लम किस वजह से आ रहा होगा। लेकिन जितना इस वीडियो में बताया हूँ उन सभी को फॉलो करोगे तो मेरे ख्याल से पूरा पूरा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाना चाहिए। सो I hope दोस्तों आज की वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगा और मैं उम्मीद करता हूँ आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए यार अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो के साथ। अभी के लिए सभी को बाय बाय।